नमस्कार, हमारे खास कार्यक्रम Tarkash में आपका स्वागत है। Tarkash में आज हमारे सवालों के तीरों का सामना कर रहे हैं Mantri Prasad Naithani. Mantri Prasad Naithani के पास पेयजल मंत्रालय, शिक्षा मंत्रालय का अहम दायित्व है और उससे भी बड़ा राजनीतिक दायित्व पीडीएफ है। पीडीएफ के भी वो एक तरह से बड़े नेता माने जाते हैं। Mantri Prasad Naithani जी, आपका स्वागत है। जिस तरह से प्रदेश में राजनीतिक माहौल बना हुआ है, भाजपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष चुनावी शंखनाद करते हैं बीजेपी का, और वो एक तंज कसते हैं जिसमें कहीं ना कहीं पीडीएफ भी निशाने पर रहता है। वो कहते हैं कि जिन्होंने पैसा नहीं लिया वो यहाँ यानी कि भाजपा के मंच पे हैं, और जिन्होंने माल दबा लिया वो हरीश रावत का सरकार में बैठे हैं। इस हमले को किस तरह से आप लेते हैं, पीडीएफ कैसे लेता है इसे?
देखो, इसको हमने बहुत सीरियसली लिया है और मैं तो ये कहना चाहता हूँ कि अमित शाह जी जैसे व्यक्ति जो राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं भारतीय जनता पार्टी के, उन्होंने अगर ये बात कही है तो उसको उनको साबित भी करना पड़ेगा। वो सिद्ध करें ना। जिस समय वो माहौल था उस समय तो यही लोग खुद पैसा लेके घूम रहे थे जगह जगह। हमारे विधायकों ने बात की है जो कांग्रेस के विधायक हैं, पीडीएफ के लोगों से बातचीत कई लोग कई उसमें हुई उनकी, तो ये तो खुद यही खुद पैसे लेके घूम रहे थे। भारतीय जनता पार्टी के विजय वर्गीय हैं, श्याम जाजू हैं, इनके कैंप बने हुए थे। तो मैं ये कहना चाहता हूँ कि Uttarakhand की पवित्र धरती पर भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जी ने जो हरिद्वार में आकर के शंखनाद किया, उस शंखनाद में जो हम जो सरकार पे ये कटाक्ष किया उन्होंने कि जिन्होंने खाए वो वहाँ हैं, जिन्होंने नहीं खाए वो यहाँ हैं। तो मैं ये कहना चाहता हूँ कि इस पे अमित शाह जी को सिद्ध करना पड़ेगा, नहीं तो उनको माफ़ी मांगनी पड़ेगी Uttarakhand की जनता से कि मैंने गलत कहा। वो सिद्ध करें ना किसने खाया। एक राष्ट्रीय अध्यक्ष, एक जनरल व्यक्ति अगर कहता तो कोई बात नहीं, उसका भी जनरल व्यक्ति भी ऐसा नहीं कह सकता है बिना प्रूफ के, बिना किसी बात के। लेकिन राष्ट्रीय अध्यक्ष अपनी शंखनाद ने रैली में अगर ये आक्षेप लगाता है तो सरकार में तो हम भी हैं।
लेकिन जिस तरह से माहौल है, इसके एक, एक इस पूरे आरोप के कि ये भी मायने निकाले गए कि जो पीडीएफ के आप लोग जो इंडिपेंडेंट हैं और सरकार को, हरीश रावत की सरकार को, कांग्रेस की सरकार को समर्थन दे रहे हैं, उनके लिए एक ये मैसेज भी है कि भाजपा के दरवाजे बंद हैं, तो आप लोगों के लिए तो एक तरह से बीजेपी के दरवाजे तो आगे बंद हो गए हैं, क्योंकि वो तो पहले आप लोगों पर आरोप लगा रहे हैं कि जो माल लेकर के बैठे हैं वो सरकार में है और जिन्होंने माल नहीं लिया वो भाजपा के मंच पर हैं।
नहीं देखिए, मैं ये कहना चाहता हूँ कि भाजपा के दरवाजे बंद हों खुले हों, इससे हमको कोई लेना देना नहीं।
सतपाल महाराज तो लगातार चाहते हैं कि आप उनके साथ जाएं, उनको मजबूत करें।
नहीं, सतपाल, जहाँ तक सतपाल महाराज जी का सवाल है तो सतपाल महाराज जी को भी तो भारतीय जनता पार्टी ने कौन सा सम्मान दिया? मैं दावे के साथ कहना चाहता हूँ कि सतपाल महाराज जी के जितने फॉलोअर हैं, ऑल ओवर इंडिया छोड़ो, राष्ट्रीय स्तर छोड़ो, ऑल ओवर वर्ल्ड की बात करता हूँ, ये भारतीय जनता पार्टी के जितने नेता हैं, मोदी जी को छोड़ के, उनको छोड़ के, अगर इतने फॉलोअर किसी नेता के मिल जाएं तो मैं मान जाऊं। लेकिन दुर्भाग्य है, ये दुर्भाग्य रहा कि सतपाल महाराज जी को कांग्रेस भी अंडर एस्टिमेट करते रही और भारतीय जनता पार्टी भी अंडर एस्टिमेट कर रही है। तो ये इससे जो दरवाजे की आप बात कर रहे हैं, न हम किसी दरवाजे में घुसने वाले हैं, न हम किसी खिड़की में घुसने वाले हैं। हम तो ओपन मैदान में लड़ने वाले लोग हैं। हमारा जो पीडीएफ है, मैं अपने साथियों का बहुत शुक्रगुजार हूँ। अपने जो हम छह साथी हैं, एक साथी हमारे दिवंगत हो गए, ईश्वर की बात है, ईश्वराधीन बात है, लेकिन हम जो छह साथी हैं, मैं उनका बहुत शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने इस प्रदेश की स्टेबिलिटी के लिए, इस प्रदेश की स्थिरता के लिए, विकास के लिए जो मेरा अनुरोध स्वीकार किया। मैं बार-बार उनसे मेरी जो बात होती है अपने साथियों से, वो मेरी बात को एक्सेप्ट करते हैं और मानते हैं। हमारा जो फैसला होता है सामूहिक होता है।
इस पे मैं आपसे सवाल करूंगा पीडीएफ को लेकर के तमाम तरह की बातें हैं। आपने कहा कि महाराज प्रधानमंत्री मोदी के बाद दूसरे ऐसे पॉपुलर व्यक्ति हैं, तो क्या भाजपा में उनको वो तवज्जो नहीं मिल पा रही है?
कहाँ मिल रही बता देना न, उन्होंने राज्यसभा भेजा उनको। जब ये एपिसोड चल रहा था सरकार को गिरा करके कि मुख्यमंत्री बनाएंगे, ये बनाएंगे, तो तो बेवकूफ़ बनाने की बात
तो आप लोगों ने साथ नहीं दिया उनका, वरना तो भाजपा ने तो बोल दिया था कि आप अपने जो सहानुभूति रखने वाले लोग हैं उनको लेके आ जाइए, आप एक भी शिष्य नहीं गया उनके साथ, सबने आप लोगों ने उनको एक तरह से छोड़ दिया।
नहीं। देखिए, हम हम का, मैंने तो नहीं नहीं देखिए ऐसा है कि हम, मैंने साफ मना किया, मैंने कहा मैं कैसे साथ दे दूं जो लोग कल तक आपको गाली दे रहे थे, चाहे वो विजय बहुगुणा हो चाहे और टीम हो, जो लोग कल तक आपको गाली दे रहे थे आप आज उनके साथ खड़े हैं, पहली बात। दूसरा ये है कि प्रदेश हित में ये जो स्टैंड था ये गलत था। मैंने इसी बात पे कहा कि मैं वो व्यक्ति नहीं हूँ कि जो अपने स्वार्थ के लिए मैं किसी भी कोने में घुस जाऊँ।
मेरी ज़िंदगी का उसूल रहा पहले से कि मैंने राज्य को, देश को सर्वोच्च माना और अपने साथियों के साथ रह करके। हरीश रावत जी इस समय हमारे मुख्यमंत्री हैं। सोनिया गांधी जी के साथ हमारी बातचीत हुई जब सरकार बन रही थी, उसमें हम, मेरे जो साथ साथी हैं, हम सब साथ थे। और उस आधार पे मैं ये कहना चाहता हूँ कि हमने जो साथ देने की बात की है वो विकास को आगे बढ़ाने के लिए, सत्ता में रहने के लिए नहीं दिया हमने साथ।
नहीं तो महाराज क्या आपको गलत जगह ले जाना चाह रहे थे? वो मुख्यमंत्री बन जाते, आप साथ देते तो।
नहीं बनते ना, मैं बता रहा हूँ, मुख्यमंत्री बनने का तो कोई ग्राउंड ही नहीं था उनका। भारतीय जनता पार्टी उनको बिल्कुल डार्क में रख रख रही थी। चेहरा कोई और था, कंधा किसी और का था, बंदूक किसी और की थी और गोली किसी और की थी। तो ऐसे में कोई भी जो एक्सपीडिशन होता है वो फेल होता है। हमने स्पष्ट कह दिया था पहले कि पीडीएफ
ये बात आपने महाराज जी को कही थी,
ने, मैंने महाराज जी से बात की, महाराज जी ने मेरे से बात की, तो मैंने उनसे मैंने उनसे साफ कहा, मैंने कहा न मैं आपका साथ दे सकता हूँ और न मैं आपको ऐसे करने दूंगा।
उन्होंने कहा कि आप आइए।
ये भी मैंने कहा कि आप ये मत करिए, ये प्रदेश पे कलंक लगा रहे हैं भारतीय जनता पार्टी के लोग।
भाजपा तो कहती है कि प्रदेश को बचाने के लिए जिन कांग्रेस के नेताओं ने अपनी अंतरात्मा की आवाज़ सुनी वो बागी होकर भाजपा में चले गए। पीडीएफ से भी लगातार बीजेपी कहती रही कि अंतरात्मा की आवाज़ सुनो, प्रदेश को बचाओ और भाजपा की तरफ आओ। आप लोगों ने अपनी अंतरात्मा की आवाज़ नहीं सुनी।
देखिए, आत्मा किसकी कैसी है वो हर आदमी अपनी आत्मा से जानता है। ये किसी के कहने से आवाज़ नहीं होती है, ना किसी के कहने से आवाज़ जाती है। मेरा कहना यह है कि भाजपा कह रही है कि जिन्होंने अंतरात्मा की आवाज़ सुनी वो चले आए, हम उनको बधाई देते हैं। मैं प्रदेश की जनता के बीच में ये बात आएगी, आज नहीं तो कल, कल नहीं तो 2017 का चुनाव है, दारोबल देवतर गाड़ो मसाणु नाचना भी अख। मेरा कहने का मतलब ये है, तो उसमें सामने करेंगे ना बात। जो आदमी केवल व्यक्तिगत स्वार्थों के लिए अगर बहुगुणा जी को राज्यसभा सांसद बनाया जाता, नहीं जाते, गारंटी थी। और लोगों ने जो डिमांड की वो डिमांड अगर हरीश रावत जी पूरी कर देते तो नहीं जाते। अपनी लिए डिमांड थी इनकी, राज्य के लिए डिमांड नहीं थी। मैं दावे के साथ कहना चाहता हूं।
क्या पीडीएफ पिछले सवा चार साल से राज्य के लिए लड़ रहा है? क्योंकि एक, एक आरोप पीडीएफ पर भी लगता है, एक आरोप भाजपा तो लगाती है, वो तो विपक्ष है, आरोप लगाएगी, जाहिर बात है, लेकिन एक कई जगह से आरोप लगता है कि पीडीएफ भी सत्ता के लालच में कुर्सी से चिपके रहना चाहते है, इसलिए कांग्रेस से चिपका हुआ है, सरकार से चिपका हुआ है, हरीश रावत के साथ बना हुआ है। पीडीएफ ने ये कहा था कि हम प्रदेश के विकास के एजेंडे पर कांग्रेस की जो, क्योंकि सरकार नहीं बन पाई थी, सिंगल लार्जेस्ट पार्टी, तो उसको हम समर्थन दे रहे हैं। अब क्या सवा चार साल में, साढ़े चार साल में आप लोग पाते हैं कि आप लोगों ने कितना अचीव कर लिया? क्या आप लोग अपने मकसद में या अपने उद्देश्य जो आप सोच कर के आए थे उसमें कामयाब रहे? पीडीएफ के चलते प्रदेश का विकास हुआ, आप लोग मानते हैं कहीं कोई कमी नहीं रही?
बिल्कुल हंड्रेड परसेंट, हंड्रेड परसेंट हम ये मानते हैं कि आज पीडीएफ ने हमने समर्थन जो दिया, आज आप उठा के देखिए सड़कों के निर्माण पे, पेयजल के सवाल पे, शिक्षा के सवाल पे, हर दृष्टि से जो क्षेत्र में, प्रदेश में जो विकास हुआ, हर वर्ग का विकास की बात आई है, उस सवाल पे जो बातें आई, Uttarakhand आंदोलनकारियों का मामला भारतीय जनता पार्टी की सरकार भी थी, लेकिन Uttarakhand आंदोलनकारियों को कोई लाभ नहीं दिया गया। जब 2002 से 2007 में कांग्रेस की सरकार थी, मैं भी माननीय तिवारी जी के मंत्रिमंडल में था, तो Uttarakhand आंदोलनकारियों को वहाँ पर लाभ देने की बात की गई। उसके बाद 2007 से 2012 में भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनी, Uttarakhand आंदोलनकारियों के बारे में कुछ नहीं सोचा गया। जब हमारी सरकार फिर बनी, मैं पीडीएफ की बात करना चाहता हूँ, हमारे प्रीतम सिंह पंवार हैं, यूकेडी के हमारे साथी हैं, उन्होंने इस इश्यू को कैबिनेट में उठाया और हम सब ने, मैं भी आंदोलनकारी हूँ, हमारे कोई भी नेता ऐसे नहीं है, खुद हरीश रावत जी Uttarakhand आंदोलन में पूरे सक्रिय रहे। तो जैसे ही Uttarakhand आंदोलनकारियों का मामला आया तो हमारी सरकार ने उसको आउट ऑफ वे जा करके उसके प्रस्ताव को समर्थन दिया और आज Uttarakhand आंदोलनकारियों का फैसला हुआ। वो बात अलग है, कोर्ट का मामला लटका हुआ है, लेकिन हमारी सरकार ने वो निर्णय किया। हमारी सरकार ने जो रावत जी के नेतृत्व में जो उन्होंने हम सब ने मिलकर के जो डिसीजन लिए, वो चाहे मलिन बस्तियों का मामला हो, चाहे वो विधवाओं का मामला हो, चाहे विकलांगों का सवाल हो, चाहे पेंशन का सवाल हो, चाहे बेरोजगारों को रोजगार देने का सवाल है। मैं अकेले कहना चाहता हूं कि आज प्रदेश में शिक्षा विभाग में, अकेले शिक्षा विभाग में, अकेले शिक्षा विभाग में पैंतीस हजार लोग नौकरी लगे हैं।
लेकिन जो जर्जर स्कूल हैं, जो टूटे हुए स्कूल हैं, जिनकी छतें की मरम्मत सालों से नहीं हो पा रही है, जिनकी बाउंड्री वॉल बह गई पानी में, वहाँ कोई पहुँच नहीं रहा है, जो पेयजल की जो योजनाएं थी, पिथौरागढ़ हो, चमोली हो, जहाँ उत्तरकाशी हो, जहाँ जो आपदा की, बरसात की, बाढ़ की तबाही के बाद जो हालात बनते हैं, वहाँ लोग आरोप लगाते हैं कि पेयजल मंत्री जी, शिक्षा मंत्री जी पहुँचते नहीं हैं, वो अपनी यात्राएं निकालते रहते हैं।
नहीं, देखिए, मैं कहना चाहता हूं कि यात्रा जो हमारी निकलती है वो इस प्रदेश के ही नहीं बल्कि विश्व के विकास और शांति के लिए निकालते हैं। मैं ऐसा नहीं कि आज ही निकालता हूँ, सत्रह साल से निकालते चले आ रहा हूँ, लेकिन उस दौरान जो जो समस्याएं जहाँ जहाँ पूरा प्रदेश एज ए मिनिस्टर पाँच साल में मैं पूरे प्रदेश का भ्रमण करता हूँ, पाँच यात्राएं मेरी निकली हैं और पाँच साल में कम से कम दस पंद्रह लाख लोगों से मेरा इंटरेक्शन होता है। पाँच साल में जो योजनाएं हमने बनाई उनको धरातल पर उतारा गया कि नहीं?
लोग तो कहते हैं कि मंत्री जी यात्रा पे जिधर जिस रूट से निकलते हैं वहाँ अधिकारी यात्रा के इंतजामात में लगे रहते हैं, वो अपने विभागीय काम छोड़ करके। उसको कैसे देखते हैं?
नहीं, बिल्कुल गलत है। एक कोई सिद्ध करके दिखा दे। अब मैं मिनिस्टर हूँ तो मेरे अधिकारी खड़े नहीं रहेंगे तो क्या किसी कमरे में बैठे रहेंगे? मिनिस्टर मैं दौरे पे आ रहा हूँ और मैं, मेरे इंस्ट्रक्शन होते हैं कि जहाँ पे लोकार्पण करना है वहाँ पे बात करो, जहाँ पे शिलान्यास करना है वो बात करो, जहाँ लोगों की समस्याएं दो दो बजे रात तक मैंने बैठकें ली हैं अपने अधिकारियों की बैठ करके जनता के बीच में। तो ये ये सब जो काम हुआ है, ये पीडीएफ ने जो कांग्रेस को साथ देने की बात की है, मैं हंड्रेड परसेंट मानता हूँ कि हमारे सहयोग से जो सरकार चली अब तक चल रही है, उस दृष्टि से जो क्षेत्र का चौमुखी विकास Uttarakhand का हुआ उसमें मैं बिल्कुल, हम ये मानते हैं कि हमने कोई गलती नहीं की और हम इससे संतुष्ट हैं।
अब आप लोगों का विरोध भी हो रहा है। आप लोग चुनाव के बाद, जैसे आप अपनी लड़ाई लड़ करके आए थे, दिनेश धने अपनी लड़ाई लड़ करके आए थे, प्रीतम पवार यूकेडी से आए थे, बसपा के लोग आए थे, दुर्गा पाल भी आए थे, लेकिन अब ये चीज़ है कि ये तो एक तरह से पोस्ट पोल अलायंस आप लोगों का हुआ था कांग्रेस के साथ, अब चुनाव फिर आ रहा है।
दुर्गा पाल जी,
अब तमाम तरह की बातें हैं। टिहरी में किशोर उपाध्याय खुद दिनेश धने को बर्दाश्त नहीं कर पाएंगे, जाहिर बात है उनको हरा करके वहाँ आए हैं। अब आप लोगों को लेकर के कांग्रेस में बेचैनी है कि भाई ये जो छः सात सीटें हैं इनको लेकर के पार्टी तय करे, संगठन से आवाज़ उठती रहती है। क्या कोई कांग्रेस में, क्या कोई हरीश रावत से, मुख्यमंत्री से आप लोगों की बातचीत है कि भाई देवप्रयाग से आप कांग्रेस के सिंबल पे लड़ेंगे या आप इंडिपेंडेंट ही लड़ेंगे पहले की तरह से? कोई अंडरस्टैंडिंग बनी है टिहरी में दिनेश धने कैसे लड़ेंगे या कोई हरीश चंद्र दुर्गापाल कैसे लड़ेंगे? कोई कोई विचार बना है आप लोगों का आपस में पीडीएफ के लोगों का बैठ करके और हरीश रावत कांग्रेस के साथ बैठ करके?
देखिए दो बातें हैं। पहली बात है पीडीएफ की। तो पीडीएफ के बीच में हमारी ये बात बनी है कि भाई चुनाव आने पे हम लोग बैठेंगे, किस तरीके से हमने आगे की रणनीति बनानी है, किस आधार पे चलना है, ये हम बैठ करके तय करेंगे, नंबर वन। नंबर टू, जहाँ तक रहा कांग्रेस का, तो इस संदर्भ में माननीय हरीश रावत जी और जो कांग्रेस के वरिष्ठ नेता हैं, हाईकमान के लोग हैं, उनसे ये बात उन्होंने कहा कि अगर आप कांग्रेस से लड़ना चाहेंगे तो आपके लिए कांग्रेस में पूरा स्वागत है और आपका टिकट दिया जाएगा।
दूसरा ये है कि अगर नहीं भी लड़ना चाहेंगे तो उस दृष्टि से कांग्रेस वहाँ पर अपना निर्णय करेगी। तो उस निश्चित तौर से जब हम पूरे चार साल, साढ़े चार साल, पाँच साल हम साथ साथ रहे हैं, तो कल किस आधार पे हम उनको कहें कि इन्होंने हमारी बात नहीं सुनी, या वो कल किस आधार पे फील्ड में आकर कहेंगे कि इन्होंने हमारी बात नहीं सुनी।
नहीं, वो तो दस बागी कह रहे, हरक सिंह रावत कह रहे, विजय बहुगुणा कह रहे, उमेश काऊ कह रहा, सुबोध उनियाल कह रहे हैं, तो आप लोग भी तो कह सकते हैं। प्रदेश की राजनीति तो तब ऐसी हो ही गई है कि आज आप सुबह साथ हैं, शाम को दूसरी तरफ बैठ जाइए और कुछ भी करिए, तो आप लोग भी को भी आज़ादी है।
नहीं नहीं, वो जो वो जो कह रहे हैं, हम लोग उन लोगों में नहीं है। पहली बात तो मैं कहना चाहता हूँ कि मैं मंत्री प्रसाद हूँ, मैं अपने हिसाब से चलता हूँ और मेरे साथी भी अपने हिसाब से चलते हैं। मेरा कोई भी साथी चुनाव के रण में किसी से कम नहीं है। बीस से इक्कीस होगा, लेकिन बीस से उन्नीस नहीं हो सकता, ये मैं दावे के साथ कहता हूँ।
सवाल ये है, बसपा के जो दो लोग हैं, वो जाहिर बात है कि बसपा सुप्रीमो मायावती जो कहेंगी वो अपनी सीटों पर चुनाव लड़ेंगे। क्या कांग्रेस, जैसे आपने कहा कि या तो कांग्रेस वहां कोई निर्णय लेगी, यानी कि आप लोगों का समर्थन करेगी, तो क्या बसपा के लोगों का भी कांग्रेस समर्थन करेगी? कल को Mantri Prasad Naithani का तो कांग्रेस समर्थन कर देगी, देवप्रयाग में हम कैंडिडेट नहीं उतारते हैं, नैथानी जी का हम समर्थन कर रहे हैं, तो क्या फिर सरबत करीम अंसारी नहीं कहेंगे कि भाई हमारा भी समर्थन करिए? क्या हरिदास नहीं कहेंगे हमारा भी समर्थन करिए? तो सवाल ये है कि पीडीएफ बना था सरकार बनने के दौरान, चुनाव के बाद, तो क्या टिहरी में दिनेश धनैया का प्रचार करने के लिए Mantri Prasad Naithani जाएंगे? धनौल्टी में लड़ेंगे अगर कल को प्रीतम पवार, तो उनका प्रचार करने के लिए आप जाएंगे? क्या वहां हरिद्वार में आप लोग कैंपेन करने जाएंगे? कोई आप लोग कोई इस तरह से कोई राजनीतिक दल नहीं है, आप लोग छह विधायक हैं जो मिले हैं, तो चुनाव को लेकर निर्णय तो लेना पड़ेगा ना, प्रदेश की जनता भी देखना चाह रही है।
नहीं, वो तो मैं कह रहा हूँ ना, वो तो मैं कह रहा हूँ। देखिए, तीन बातें हैं, एक बी बीएसपी है, एक यूकेडी है और बाकी हम इंडिपेंडेंट।
और बाकी आप इंडिपेंडेंट।
तीन धाराएं हैं। अब तीन धाराओं की त्रिवेणी इस समय चल रही है, इस समय चल रही है, लेकिन धाराएं अलग अलग हैं।
ये तो इस समय चल रही सरकार में, चुनाव में त्रिवेणी चलेगी।
त्रिवेणी संगम है तो संगम है, इसलिए गंगा बनी है विकास की। उस दृष्टि से कल बीएसपी क्या निर्णय ले, वो बीएसपी के ऊपर निर्भर है। ये हाईकमान लेवल पे उनकी बात होगी, सोनिया जी से बात होगी, मायावती जी की बात होगी। अभी जब ये जब ये फ्लोर टेस्ट का मामला था तो उस पर ऊपर हाईकमान पे बात हुई, मायावती जी से खुद हरीश रावत जी ने बात की। तो ये बीएसपी का मामला ये अलग है। बीएसपी वाले क्या निर्णय लेते हैं, सुप्रीमो बहन मायावती जी क्या निर्णय लेती हैं, ये उनके ऊपर डिपेंड है।
यूकेडी के हमारे प्रीतम पंवार जी हैं, वो अपना निर्णय क्या लेते हैं ये अलग है। हम जो निर्दलीय लोग हैं, हम अपना बैठ करके जो हम निर्णय हम निर्णय जो लेंगे, हम निर्णय,
क्या निर्णय लेंगे आप लोग? भाई पिछली बार कांग्रेस ने आपको टिकट नहीं दिया, आप बागी लड़ गए। हरीश चंद्र दुर्गापाल को टिकट नहीं दिया, वो बागी लड़ गए। अब क्या कांग्रेस इस बार तो चर्चाएं हैं, क्योंकि इसीलिए कांग्रेस में बेचैनी है कि हरीश रावत चाहते हैं कि आप लोग कांग्रेस से लड़ें, तो क्या कांग्रेस से लड़ेंगे इस बार जब टिकट मिलेगा तो आप लोगों को?
मैं क्या कर रहा हूँ आपको, ये तो ये
या अपने आप को कंफर्ट जोन में रखने के लिए एक इंडिपेंडेंट लड़ेंगे, कल को बीजेपी आई तो वो भी हमारे साथ है, कांग्रेस आई तो वो भी हमारे साथ है।
नहीं नहीं ऐसी बात नहीं है। सवाल ये है कि ये जो चुनाव का जो अभी जो गणित है ये अभी बहुत दूर है, लेकिन इसके लिए तैयारी करना ज़रूरी है, ये तैयारी करना ज़रूरी है। उस दृष्टि से हमने ये तय किया है कि हम सेकुलर फोर्स के लोग, सांप्रदायिक ताकतों को तो हम कतई समर्थन नहीं करेंगे।
बढ़िया इंटरेस्टिंग बात आप कहते हैं। आप कहते हैं कि कांग्रेस में सतपाल महाराज को अंडर एस्टिमेट किया गया। सतपाल महाराज कहते हैं कि भाई कांग्रेस में हरीश रावत के चलते मुझे अंडर एस्टिमेट किया गया, मुझे नज़रअंदाज किया गया।
नहीं, ये गलत, नहीं नहीं नहीं, देखिए देखिए देखिए,
तो इस तरह से आप हरीश रावत के साथ हैं सरकार में, सतपाल महाराज से सहानुभूति है। नैथानी जी, एक तरह से चुनाव में इस तरह का झोल अगर आप लेके चलेंगे तो जनता बिल्कुल देवप्रयाग की जनता को तो बड़ा ही एक तरह से क्रांतिकारी और बहुत ही प्रबुद्ध जनता मानी जाती है।
है, बिल्कुल है। मेरे देवप्रयाग की जनता बहुत महान है। मुझे ऐसी परिस्थिति में जिताया देवप्रयाग की जनता ने जिसमें कि मैं उनके, मेरी सात पीढ़ियां देवप्रयाग की जनता का कभी कर्ज नहीं दे सकती हैं। मैं विधायक रहूं न रहूं, मैं एक्टिव न रहूं औरों के लिए, लेकिन मरते दम तक, मरते दम तक कहना चाहता हूं, देवप्रयाग की जनता की बात छोड़िए, देवप्रयाग की कोई चिड़िया भी अगर कहीं पे नुकसान में होगी ना, उसके लिए खड़ा रहूंगा। ये मेरा संकल्प है, क्योंकि देवप्रयाग की महान जनता ने मुझे ऐसी परिस्थिति में जिताया है जिस परिस्थिति में जैसा कोसा नहीं जीत सकता था।
ये कांग्रेस संगठन आप पीडीएफ के लोगों का विरोध क्यों करता है?
अब ये वो जाने, अब वो जाने।
अक्सर कोई न कोई बोलता रहता है कि इनको कम करो। पहले विजय बहुगुणा बोलते थे कि भाई थोड़ा सा इनकी ताकत को कम करो, मंत्री कांग्रेस के बढ़ाओ, पीडीएफ के कोटे के मंत्री कम करो।
अब जहां तक विजय बहुगुणा जी का आपने सवाल,
अभी भी अब किशोर उपाध्याय जी कहते रहते हैं कि भाई थोड़ा सा ताकत कम करिए इनकी, हमारे कार्यकर्ता की सुनते नहीं है, इनके क्षेत्रों में कांग्रेस बिल्कुल खत्म होती जा रही है। तो ये क्या ये बेचैनी है कांग्रेस में या कोई आप व्यक्तिगत राजनीति के चलते आप लोगों पर हमले किए जाते हैं?
मैं एक बात कहना चाहता हूं, अगर पीडीएफ साथ न देता तो क्या कांग्रेस की सरकार बनती?
इकतीस और बत्तीस थे भाजपा कांग्रेस।
नहीं बनती, नहीं बनती ना। कांग्रेस ने तो जो साथ लेने की बात की, हम तब साथ दिए। उस समय तो मेरे पीछे बीजेपी वाले भी कह रहे थे कि नैथानी जी, निशंक जी ने, निशंक जी ने बहुत कोशिश की और लोगों ने बहुत कोशिश की कि नैथानी जी भाजपा की सरकार बना दो, आ जाओ, आपको ये करेंगे वो करेंगे, आपका साथ चाहिए।
बीजेपी वाले तो पिछले दिनों भी थे आपके पीछे, तो 18 मार्च के बाद नहीं थे आपके पीछे।
मैंने कहा नहीं, मैं ऐसा व्यक्ति नहीं हूँ, मैं जो देखूंगा उसी आधार पर निर्णय करूंगा। और उस आधार पर मैं ये कहना चाहता हूँ कि ये जो पीडीएफ के बारे में जो कांग्रेस के स, जो सज्जन लोग बोलते हैं, ये ऐसा नहीं बोलना चाहिए, इससे कांग्रेस कमज़ोर होती है। पीडीएफ के कारण तो कमज़ोर कांग्रेस मजबूत हुई है। अगर कांग्रेस की सरकार नहीं होती तब क्या बोलते ये लोग, तब क्या इतने काम होते? तब ये छाती खोल के, छाती ठोक के कह सकते थे कि ये हमारी सरकार ने किया, ये कह सकते थे कि इतने पॉलिटेक्निक हमारी सरकार ने खोले, ये कह सकते थे कि इतने मेडिकल कॉलेज हमारी सरकार ने खोले, ये कह सकते थे कि इतनी सड़कें हमारी सरकार ने बनवाई। कहाँ से कहते? ये तो आदमी को सोचना चाहिए। जो बड़े पदों पर जो लोग रहते हैं उनको सारा विश्लेषण करके ही वाणी ऐसी बोलिए।
इंटरव्यू मैं अब ख़त्म कर रहा हूँ। सीबीआई का डर नहीं पीडीएफ को, मुख्यमंत्री हरीश रावत सीबीआई की जांच के दायरे में है। अब बताया जा रहा है कि आपके जो साथी हैं गणेश गोदियाल हैं वो सीबीआई के रडार पे हैं, मदन बिष्ट सीबीआई के रडार पे हैं और कई कांग्रेस के विधायक हैं। Mantri Prasad Naithani और दूसरे पीडीएफ के लोगों को डर नहीं है, सीबीआई आप लोगों से भी सवाल कर सकती है।
अरे भाई सांच को आज क्या है, कर ले ना, एक बार नहीं हजार बार कर ले। और ये जो सीबीआई जो काम कर रही है, मेरा तो अनुरोध है कि केंद्र सरकार का विनाशकाली विपरीत बुद्धि हो गई है।
क्यों आप लोग गलत करें उसकी कोई जांच भी ना करे?
करे ना।
हाँ, तो फिर दूध के आप लोग अगर दूध का दूध पानी का पानी होने दीजिए सीबीआई से।
अब तो हम हम मना कब कर रहे हैं, करें ना, आप करें। सांच को आज क्या, मैं क्यों चिल्लाऊं? अरे भाई सांच को आज क्या, जिसको कोई डर नहीं है हमको, कि या तो डरता वो है। मैं एक बात कहना चाहता हूँ, मैं एक बात कहना, सीबीआई तो एक अलग निष्पक्ष संगठन है, पूरे प्रदेश में सबकी जांच करें ना सीबीआई। हमारे हमारे कांग्रेस के ही लोगों की क्यों जांच कर रहे हैं सीबीआई? आप भाजपा के लोगों की भी जांच करें ना, सीबीआई है ना वो। कल तक भारतीय जनता पार्टी के लोग, अजय भट्ट जी हों चाहे कोई हो, विजय बहुगुणा जी को पानी पी पी के गाली देते थे केदारनाथ आपदा पे। भट्ट जी ने विधानसभा में दस बार वो फोटोग्राफ्स दिखाए और लास्ट में ये तक का विधानसभा की प्रोसीडिंग है कि कफन खा के बैठ गए तुम, कफन बेच के बैठ गए तुम। और आज गलबैया करके, ये तो दुर्भाग्य है कि एच एन बहुगुणा जी जैसे व्यक्ति का लड़का आज बीजेपी की जय जयकार कर रहे हैं, मुझे बड़ा कष्ट होता है।
आप लोग भी तो करते हैं, शक्तिमान का आप लोगों ने बुत बनवा दिया, आप लोग भी तो प्रतीकों की राजनीति बहुत कर रहे हैं। कहाँ आप आप लोग जो है सरकार में बैठे लोग हैं, शक्तिमान को लेकर के आपको आंदोलनकारियों शहीदों की याद बाद में आती है, पहले शक्तिमान का कि शक्तिमान घोड़ा खड़ा कर देंगे तो भाजपा को लोग गरियाएंगे और हम लोगों को मजा आएगा।
नहीं, ये गलत बात है, मैं इस बात का समर्थन नहीं करता हूँ, मैं कतई नहीं करता। हमारी सरकार ने Uttarakhand आंदोलनकारियों की जो इज्जत की है, इंद्रमणि बडोनी जी हमारे Uttarakhand के गांधी कहे जाते हैं। इंद्रमणि बडोनी जी के नाम पे बाकायदा योजना चलाने की बात हुई है। इंद्रमणि बडोनी जी का जो कंट्रीब्यूशन और जो Uttarakhand आंदोलनकारियों का उनके सबके आंदोलनकारियों के जो जो शहीद हो गए उनके नाम पे इंटर कॉलेज, डिग्री कॉलेज और जो मूर्तियां की बात है, मैं मानता हूं स्टेचू, क्या इंद्रमणि बडोनी जी की स्टेचू नहीं लगी है? हमारी सरकार में लगी, उस समय मैं कांग्रेस में था, तिवारी जी के टाइम पे यह फैसला हुआ, हमने खुद कहा, मैंने कहा कैबिनेट में कि जो Uttarakhand के गांधी इंद्रमणि बडोनी जी थे उनका कहीं तो कुछ दिखे इस प्रदेश में, और तब फैसला हुआ कि इंद्रमणि बडोनी जी की मूर्ति लगेगी। तो क्या हमने इंद्रमणि बडोनी जी की मूर्ति नहीं लगाई? क्या सुभाष चंद्र बोस का जो पार्क हमारे यहाँ बना है, क्या उनका पार्क सुसज्जित नहीं किया गया?
फिर शक्तिमान के प्रतिमा हटा क्यों ले गए,
शक्तिमान शक्तिमान एक ऐसा प्रतीक है, नहीं हटाई नहीं, उसको और अच्छे तरीके से बनाया जा रहा है, उसको बेस्ट तरीके से जितना अच्छा हो सकता है, क्योंकि फाइबर की जो बनाई गई है वो वो ठीक है।
लगाई हटा दी।
मैं मुख्यमंत्री जी को धन्यवाद देता हूँ कि उन्होंने इस पीड़ा को और इस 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 गलती को महसूस किया और उन्होंने रातों रात जो है उस चीज़ को कैंसिल किया कि भाई नहीं, ये ऐसी मूर्ति नहीं होनी चाहिए, अच्छे से अच्छी लगनी चाहिए, क्योंकि उस उस शक्तिमान को तो पूरे वर्ल्ड में लोगों ने माना है भाई।
हमसे बातचीत करने के लिए धन्यवाद।
धन्यवाद।
तो देखा आपने किस तरह से Mantri Prasad Naithani काफ़ी आक्रामक हैं और उनका साफ तौर पर यह कहना है कि पीडीएफ ने कांग्रेस को उस बुरे दिनों में, कमज़ोर दिनों में ताकत दी है, इस लिहाज से कांग्रेस को पीडीएफ की आलोचना नहीं करनी चाहिए साफ ही। और दूसरी तरह उनका ये भी कहना है कि पीडीएफ के जो लोग हैं वो चुनाव में अपनी जो आने वाली रणनीति को लेकर के कोई फैसला लेंगे कि उनको कांग्रेस की तरफ जाना, लेकिन Mantri Prasad Naithani ने साफ कर दिया है कि सांप्रदायिक ताकतों के दरवाजे उनके लिए बंद हैं। नमस्कार।